क्या आप जानते हैं कि Suzuki Gixxer 250 का हेडलाइट कैसे रिमूव किया जाता है? ये एक बहुत ही आसान तरीके से किया जा सकता है। आप अगर हेडलाइट के बाईं तरफ देखें, लेफ्ट की तरफ, तो वहाँ पे टुवर्ड मिडल आपको एक फिलिप्स टाइप फ्लेंज बोल्ट दिखाई देगा। उस बोल्ट को अगर आप लूजन करें तो हेडलाइट को ऊपर नीचे कर सकते हैं, हेडलाइट लेवल को आप एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर उसे आप पूरा निकाल दे ऐसे देखिए, तो इस हेडलाइट सेक्शन को आप पूरा बाहर निकल सकते हैं। आपको सिर्फ इसे बाहर की तरफ पुल आउट करना है। नीचे में दो ग्रूव और दो नॉच के जरिए इसे फिक्स किया जाता है। तो ऐसे धीरे से आप पुल आउट करेंगे तो ये पूरा बाहर निकल आएगा। इसके बाद इसके नीचे दो कपलर होता है, उन कपलर्स को खोलना है धीरे से। एक बड़ा कपलर होता है और एक छोटा कपलर होता है। वो जो जैक एंड सॉकेट कपलर है उसे खोलने के लिए वहाँ पे दो लॉक्स लगाया जाता है। उन लॉक्स को थोड़ा सा आप पुश करेंगे तो वो दो जैक्स जो है वो सॉकेट से बाहर निकल आएगा। आप देख सकते हैं बड़े वाले में ऐसे लॉक दिया जाता है और छोटे वाले में ऐसे लॉक दिया जाता है। तो इन लॉक्स को थोड़ा सा पुश करके आप जैक को पुल करेंगे तो सॉकेट से जैक बाहर निकल जाएगा और ये कपलर डिसेबल हो जाएगा। तो ये ऐसे हेडलैम्प पूरा हाथ में आ जाता है। हम आपको एक बार क्लियरली दिखा देना चाहते हैं कि कहाँ पर कैसे ये लगा होता है। आप हेडलैम्प के पीछे की तरफ देखिए तो ये एक और ये एक, ये दो ग्रूव बनाया हुआ है। आपको हम क्लियरली डिफरेंट एंगल से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हेडलैम्प क्लस्टर जो है इसके पीछे दो ग्रूव बना हुआ है, एक लेफ्ट में एक राइट में, और मोटरसाइकिल के चेसिस में दो नॉच बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं एक लेफ्ट में एक राइट में। ये दो नॉच में वो ग्रूव वाला हिस्सा फिट हो जाता है और हेडलैम्प क्लस्टर इसमें बैठ जाता है। बहुत ही एक क्लेवर तरीके से इसे बनाया गया है। सिर्फ दो ग्रूव और दो नॉच प्लग इन हो जाता है और ये हेडलैम्प फिक्स हो जाता है और नीचे से एक फ्लेंज बोल्ट से इसे कस दिया जाता है। तो दोस्तों ये था Suzuki Gixxer 250 का हेडलैम्प क्लस्टर को कैसे आप बाहर निकल सकते हैं, इसका एक छोटा सा डेमो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।